पिछले सब्ता व्यास नदी में आई बाड़ से लारजी विद्धुत परियोजनाओं को करीब 7 क्रोड रुपए का नुकसान का अनुमान लगाया गया है व्यास नदी में आई बाड़ विद्धुत परियोजनाओं के पावर हाउस में मुख्य गेट से घुस गया था जिस कारण पावर हाउस के अंदर बिजली पैदा करने वाली टर्वाइनों सहीत अने अनेकों उपकरणों के खिशती घ्रस होड़े का अनुमान लगाया गया है इतना ही नहीं बाड के पावर हाउस में घुसने से पावर हाउस के तीनों मंजिल रेट वगाज से भर गए हैं बाड का पाणी पावर हाउस के मुख्य दुआर होकर घुसा जहां से आम करमचारी वदिकारी हर रोज आते जाते हैं अनुमान तो यह लगाया जा रहा है कि पावर हाउस के बाड़ के पाने गुसने से विद्धोत उतपाद करने वाले सभी उपकरणों को ख्षती पहुंची है जबकि रेट पाने गात से भरे पावर हाउस के अंदर तक पहुंच पाना मुश्किल हो गया है जो बाड़ के कारण लारजी प्रोजेक्ट को कितना नुक्सान होगा है और कब तक अमीद है कि फुरी द्वारा हो जाएगा सर लारजी प्रोजेक्ट को इस बाड़ से जो 9 और 10 तारीक कोई है इससे तकरिबन 658 क्रोड का नुक्सान होगा है तो एक वार हमें डी वाटरिंग कर लेंगे तो फिर उसके बाद हम असेस कर पाएंगे कि हमारी मेशीन को कितना डेमेज होगा है तो अपॉर्टनिंगली हम इसका रिस्टोरेशन टाइम बता पाएंगे और बादाएस का रोड भी पूरुकर रखे ठूट गया तो उसके का दिक्कते आ रही है क्या पीछा क्या प्रिक है रोड के लिए किनेंग्टिविटी अब बन गई है साड़ाभाई के साथ में हमारा कोलॉनी जो है साड़ाभाई में है और ठलॉट में है इनके साथ connectivity अब restore हो गई है, शुरू में दिक्कत आई है, मगर आप हम लोग comfortable है, हमारी colony में भी नुकसान हुआ है, काफी